हेलो गाइज, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel SURYA Lucent GK में। मैं इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा स्पीडी करंट अफेयर्स जो बुक है करंट अफेयर्स का, स्पीडी करंट अफेयर्स, इसका मैं कोविड-19 का महत्वपूर्ण तथ्य का पूरा इसमें वीडियो में बताऊंगा। तो पूरा वीडियो देखिएगा क्योंकि हर एक एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट है करंट अफेयर्स का। हर, हर एक एग्ज़ाम में 20-30 नंबर का क्वेश्चन आता ही है, तो पूरा वीडियो देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। कोविड-19 का महत्वपूर्ण तथ्य, जो कोविड-19 जो कोरोनावायरस है, जिसों, जिन्होंने देश को हिला कर रख दिया, उसके बारे में महत्वपूर्ण तथ्य देखेंगे, तो पूरा वीडियो देखिएगा। जो स्पीडी करंट अफेयर्स है इसका बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है इसमें प्रश्न। चलिए कोविड-19 जिसको कोरोनावायरस कहते हैं उसका महत्वपूर्ण तथ्य देख लेते हैं एक दृष्टि से। चलिए कोविड-19 का महत्वपूर्ण तथ्य बारी-बारी से स्टार्ट करते हैं स्पीडी करंट अफेयर्स का। पहला है, कोरोनावायरस की पुष्टि सबसे पहले दिसंबर 2019 में मध्य चीन के हुबेई प्रांत, याद रखिए हुबेई प्रांत के वुहान में हुई थी। जो कोरोनावायरस का पुष्टि सबसे पहले दिसंबर में देखा गया उन 2019 में, वो कहाँ पर देखा गया? मध्य चीन में देखा गया था। जो हुबेई प्रांत की राजधानी है वुहान, हुबेई प्रांत की जो राजधानी वुहान में सबसे पहले कोरोनावायरस आया था, चीन से आया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। डब्ल्यू एच ओ ने कोरोनावायरस से होने वाली बीमारी का आधिकारिक नाम कोविड-19 रखा है। जो कोविड-19 है, डब्ल्यू एच ओ ने कोरोनावायरस से होने वाली बीमारी का आधिकारिक, आधिकारिक नाम कोविड-19 रखा है। तो याद रखिएगा, जो डब्ल्यू एच ओ है उसी ने कोरोना, कोविड-19 रखा है कोरोनावायरस का नाम, कोरोनावायरस डिजीज कहते हैं जिसको। तीसरा है तथ्य, 11 मार्च 2020 को डब्ल्यू एच ओ ने इसे वैश्विक बीमारी घोषित किया। 11 मार्च 2020 को डब्ल्यू एच ओ ने इसे वैश्विक महामारी घोषित किया था। आगे बढ़ते हैं। कोरोनावायरस से मानव शरीर का प्रभावित होने वाला अंग फेफड़ा है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
भारत में कोरोनावायरस का पहला मामला केरल में दर्ज किया गया। भारत में सबसे पहले मामला केरल में दर्ज किया गया था। तो सबसे पहले भारत में ही कोरोनावायरस केरल राज्य में आया था। भारत के केरल राज्य में सबसे पहले कोरोनावायरस आया था। आगे बढ़ते हैं। लक्षद्वीप एकमात्र ऐसा क्षेत्र है जहां इसका मामला नहीं आया। जो भारत का जो लक्षद्वीप है, भारत का जो लक्षद्वीप है, वहाँ पे एक एकमात्र ऐसा क्षेत्र था जहाँ कोई मामला कोरोनावायरस का नहीं आया। तो ये भी इम्पोर्टेंट है। कोरोना प्रभावित देशों को विश्व बैंक ने 12 अरब डॉलर की राशि दी। कितने डॉलर की राशि दी? 12 अरब डॉलर। कोरोना प्रभावित देशों को विश्व बैंक ने 12 अरब डॉलर की राशि दी। देश में कोरोनावायरस के संक्रमण से पहली मौत कर्नाटक में हुई। भारत में सबसे पहले किस राज्य में मौत हुआ था? कर्नाटक में हुआ था। देश में कोरोनावायरस के संक्रमण से पहली मौत कर्नाटक में हुआ। याद रखिए, कर्नाटक में हुआ था सबसे पहले मौत। भारत में कोविड-19 के खिलाफ लड़ने के लिए महामारी रोग अधिनियम अठारह लागू किया गया। भारत ने जो भारत ने कोविड-19 के खिलाफ लड़ने के लिए महामारी रोग अधिनियम अठारह लागू किया था। हमारे भारत सरकार ने महामारी रोग अधिनियम अठारह लागू किया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। पीएम नरेंद्र मोदी ने जनता कर्फ्यू लगाने की अपील 12 मार्च को की। याद रखिए, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। सबसे पहले 12 मार्च को अपील की थी नरेंद्र मोदी जी ने। हमारे भारत के जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं, उन्होंने जनता कर्फ्यू लगाने की अपील 22 मार्च को की। कोरोनावायरस के कारण संपूर्ण भारत में 23 मार्च 2020 को प्रथम बार लॉकडाउन लगाया गया। लॉकडाउन प्रथम बार 23 मार्च 2020 को पहली बार लॉकडाउन लगा था। अगला तथ्य, कोरोना को महामारी घोषित करने वाला पहला राज्य हरियाणा है। कोरोना को महामारी घोषित करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? हरियाणा है, याद रखिए। सबसे पहले पंजाब राज्य ने कोरोनावायरस के कारण पूर्ण कर्फ्यू लगाया। सबसे पहले पंजाब राज्य ने, भारत के पंजाब राज्य ने कोरोनावायरस के कारण पूर्ण कर्फ्यू लगाया था, पूरा लॉकडाउन लगा दिया था, पंजाब में लगा था। कोरोनावायरस के कारण लॉकडाउन करने वाला पहला राज्य कौन सा था? राजस्थान था। सबसे पहले कोरोनावायरस के कारण लॉकडाउन करने वाला पहला राज्य कौन था? राजस्थान बना, सबसे पहले लॉकडाउन लगाया था। चलिए अगला तथ्य देखते हैं।
सार्क देशों के लिए बनाए गए कोविड-19 इमरजेंसी फंड में भारत ने 10 मिलियन डॉलर का योगदान दिया। सार्क देशों के लिए, जो सार्क जो देश है, सार्क देशों के लिए बनाए गए कोविड-19 इमरजेंसी फंड में भारत ने 10 मिलियन डॉलर का योगदान दिया। भारत ने 10 मिलियन डॉलर का योगदान दिया था। अगला तथ्य, कोरोना महामारी से निपटने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा पीएम केयर्स फंड की घोषणा की गई।
बाबू बाबू हेता का और चावल देता।
हमारे भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने पीएम केयर फंड लागू किया, घोषणा की थी। कोरोना महामारी से निपटने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा पीएम केयर फंड लागू किया गया। मतलब कि जो कोरोना वायरस कोरोनावायरस के केयर केयर में जिसको पैसा देना हो वो केयर फंड में दे सकता है, प्रधानमंत्री ने लगाया था। भारत का पहला कोविड-19 समर्पित अस्पताल मुंबई में रिलायंस ने खोला। सबसे पहले मुंबई के में रिलायंस ने खोला भारत का पहला कोविड समर्पित अस्पताल। सबसे पहले कोरोना के लिए अस्पताल मुंबई में रिलायंस ने खोला था। कोविड-19 से संक्रमित होने वाला पहले प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन बने। सबसे पहले प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन को हुआ था कोविड-19। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला तथ्य है, कोरोनावायरस के बढ़ते प्रकोप के कारण टोक्यो ओलंपिक 2020 से बाहर होने वाला पहला देश कनाडा बना। कोरोनावायरस के बढ़ते प्रकोप के कारण टोक्यो ओलंपिक 2020 से बाहर होने वाला पहला देश कनाडा बना था, याद रखिए। कोविड-19 रोगियों के इलाज के लिए भारत का पहला प्लाज्मा बैंक दिल्ली में खोला गया। कोविड-19 रोगियों के इलाज के लिए भारत का पहला प्लाज्मा बैंक दिल्ली में खोला गया था, याद रखिए। कर्नाटक ने 18 जून 2020 को मास्क दिवस मनाया। कर्नाटक जो भारत का जो राज्य है, 18 जून 2020 को मास्क दिवस मनाया था कर्नाटक के लोगों ने। तो ये भी इम्पोर्टेंट प्रश्न है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कोविड-19 के खिलाफ लड़ने के लिए संयुक्त राष्ट्र ने मणिपुर की खुडोल पहल को विश्व के शीर्ष दो दस पहलों में शामिल किया है। कोविड-19 से मुक्त होने वाला पहला यूरोपीय देश स्लोविया, स्लोवेनिया बना। याद रखिए, स्लोवेनिया बना। कोविड-19 से मुक्त होने वाला पहला यूरोपीय देश स्लो, स्लोवेनिया बना। सबसे पहले यही देश बना। कोरोना वायरस से निपटने के लिए जी ट्वेंटी देशों ने ग्लोब इकोनॉमी इकोनॉमी में पाँच ट्रिलियन यूएस डॉलर देने की घोषणा की। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत की पहली कोरोना वैक्सीन कोवाक्सिन कोवाक्सिन को भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद आईसीएमआर तथा भारत बायोटेक ने मिलकर तैयार किया। याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। भारत की पहली कोरोना वैक्सीन कौन सी थी? कोवाक्सिन। कोवाक्सिन को भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद आईसीएमआर तथा भारत बायोटेक ने मिलकर तैयार किया था कोवाक्सिन जो वैक्सीन है। कोरोना वायरस, कोरोना के वैक्सीन का पहला मानव ट्रायल अमेरिका में शुरू हुआ। सबसे पहले अमेरिका में शुरू हुआ था। कोरोना के वैक्सीन का पहला मानव ट्रायल अमेरिका में शुरू हुआ। कोरोना का कोरोना का टीका विकसित करने का दावा करने वाला पहला देश कौन बना? रूस बना। याद रखिए, कोरोना का टीका विकसित करने का दावा करने वाला पहला देश रूस बना था, याद रखिए। चलिए
बाबू बाबू फोन निकालो।
आगे बढ़ते हैं। अब पढ़ना है कोविड-19 के समय चलाए गए महत्वपूर्ण ऑपरेशन और मिशन के बारे में पढ़ेंगे। जो कोविड-19 जो कोरोना वायरस के समय चलाया गया था महत्वपूर्ण ऑपरेशन और मिशन के बारे में पढ़ेंगे। तो पहला है ऑपरेशन नमस्ते। ऑपरेशन नमस्ते भारतीय सेना द्वारा खुद को कोरोना वायरस के संक्रमण से मुक्त रखने के लिए चलाया गया चलाया गया अभियान था। ऑपरेशन नमस्ते भारत सेना द्वारा खुद को कोरोना वायरस के संक्रमण से मुक्त रखने के लिए चलाया गया अभियान को ऑपरेशन नमस्ते कहते हैं। वंदे भारत मिशन, दूसरा मिशन है वंदे भारत मिशन। विदेशों में फंसे चौदह हजार आठ सौ भारतीय नागरिकों को घर लाने के लिए घर लाने के लिए मिशन चलाया गया वंदे भारत मिशन। चलिए अगला मिशन देखते हैं।
मिशन सागर, अगला मिशन चलाया गया मिशन सागर। इसको क्या कहते हैं? मिशन सागर का मतलब क्या होता है? कोविड-19 से निपटने के लिए मालदीव, सेशेल्स और मेडागास्कर, कोमोरोस को आवश्यक खाद्य सामग्री और आयुर्वेद दवाओं की आपूर्ति कर, करवाना को मिशन सागर कहते हैं। अगला मिशन चलाया गया ऑपरेशन समुद्र सेतु मिशन चलाया गया। कोविड-19 की शुरुआती दिनों में मालदीव में फंसे भारतीयों को वायर वापस लाने के लिए भारतीय नौसेना का ऑपरेशन। जो ऑपरेशन समुद्र सेतु है वो भारतीय नौसेना का ऑपरेशन था। कोविड-19 के शुरुआत दिनों में मालदीव में फंसे भारतीयों को वापस लाने के लिए भारतीय नौसेना का ऑपरेशन को ऑपरेशन समुद्र सेतु कहते हैं। अगला मिशन है ऑपरेशन संजीवनी। कोविड-19 से निपटने के लिए भारत ने इस ऑपरेशन के तहत मालदीव को बासठ टन आवश्यक दवाई उपलब्ध करवाई। ऑपरेशन संजीवनी जो मिशन है, कोविड-19 से निपटने के लिए भारत ने इस ऑपरेशन के तहत मालदीव को बासठ टन, याद रखिए बासठ टन <clears throat> नावश्यक दवाई उपलब्ध कराई थी। चलिए आगे पढ़ना है। कोविड-19 के दौरान जारी किए गए ऐप, कोविड-19 के दौरान कौन-कौन से ऐप जारी किए गए उसके बारे में पढ़ेंगे।
बाबू खाना खा ल यति ठन्डा
पहला ऐप का नाम है कोरोना कवच ऐप। कोरोना कवच ऐप भारत सरकार के द्वारा चलाया गया। दूसरा ऐप का नाम है ब्रेक द चैन अभियान ऐप, केरल सरकार के द्वारा चलाया गया। तीसरा ऐप का नाम है operation shield. Operation shield Delhi सरकार द्वारा चलाया गया। न, Nadi app, Nadi app, Nadi app Puducherry सरकार द्वारा चलाया गया। प्रयाग, परगयाम, परगयाम ऐप, परगयाम ऐप झारखंड सरकार द्वारा चलाया गया था। चलिए और ऐपों के बारे में देखते हैं। Covid care app, Covid care app Arunachal Pradesh सरकार द्वारा चलाया गया ऐप था। आरोग्य सेतु ऐप भारत सरकार द्वारा चलाया गया ऐप था। आरोग्य सेतु बहुत माना जाने वाला ऐप है ये। समाधान ऐप मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा चलाया गया ऐप था।
ए फाइव टी योजना, फाइव टी योजना ऐप दिल्ली सरकार द्वारा चलाया गया। करुणा, करुणा पहल ऐप सिविल सर्विसेज एसोसिएशन द्वारा चलाया गया, सिविल सर्विसेज एसोसिएशन द्वारा। भी safe, भी safe tunnel, भी सेफ टनल ऐप तेलंगाना द्वारा चलाया गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। I got portal, I got portal Bharat सरकार द्वारा चलाया गया। ऑपरेशन नमस्ते भारतीय सेना, भारतीय सेना द्वारा चलाया गया। मो जीवन, मो जीवन ऐप उड़ीसा सरकार द्वारा चलाया गया। संजीवन ऐप, संजीवन ऐप बिहार सरकार द्वारा चलाया गया। नमस्ते ओवर हैंडशेक कर्नाटक सरकार द्वारा चलाया गया। प्रवासी रोजगार ऐप, प्रवासी रोजगार ऐप सोनू सूद द्वारा चलाया गया। चलिए अगला ऐप देखते हैं। Ayush Kavach app, Ayush Kavach app किस सरकार द्वारा चलाया गया? उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा चलाया गया Ayush Kavach app. Covid pharma app, Covid pharma app Andhra Pradesh सरकार द्वारा चलाया गया। कोविड फार्मा ऐप आंध्र प्रदेश सरकार द्वारा चलाया गया ऐप था। देखिए स्पीडी करंट अफेयर्स का कोविड-19 का महत्वपूर्ण तथ्य समाप्त हो चुका है, पूरा हमने इस वीडियो में समाप्त कर लिया है। तो अगर मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते रहें, जिससे कि करंट अफेयर्स सभी के पास पहुंच सके। अगर मेरे चैनल पर नए वीडियो आप देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा, इससे मेरे को मोटिवेशन मिलता रहे वीडियो बनाने के लिए। तो मेरे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें और शेयर करते रहें अपने दोस्तों के बाद। चलिए फिर अगला वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।